को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, भक्ति साहित्य वास्तविक हिंदी साहित्य का आरंभ ये शीर्षक दिया है। तो बताना है कि ये पंक्ति या शीर्षक किसके द्वारा दिया गया है। तो ये जो पंक्ति दी गई है वे दी गई है ऑप्शन डी हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, सन 1916 में बौद्ध गान और दूहा का प्रकाशन किसके उद्योग से हुआ? तो ये हुआ था ऑप्शन बी अर्थात पंडित हरप्रसाद शास्त्री के उद्योग से। अगला है तीसरा, कबीर के काव्य की विशेषता नहीं है। तो ये होगी ऑप्शन सी अर्थात आदर्श व्यवस्था का रूप। बाकी जो विशेषता है वे है यथार्थबोध, खंडनात्मकता, अनुभूति परकता। अगला है, जायसी ने बारहमासा का उपयोग किया है। तो ये किया है वियोग वर्णन के लिए, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, भा अवतार मोर नौ सदी तीस बरस ऊपर कवि वदी, अपने जन्म के संबंध में ये कथन किस कवि का है? तो ये कथन है ऑप्शन सी जायसी का। अगला है, सूरदास के दृष्टिकूट वाले पद किसका अनुकरण कहे जाते हैं? तो ये कहे जाते हैं ऑप्शन ए विद्यापति के। अगला प्रश्न है, पुष्टि मार्ग भक्ति से प्रभावित कवि हैं। तो ये हैं सूरदास। अगला है आठवां, राम को गरीब निवाज और पेट की आग को बुझाने वाला किस कवि ने कहा है? तो ये कहा है ऑप्शन ए तुलसीदास ने। अगला है, रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल किसने कहा? तो ये कहा है ऑप्शन डी रामचंद्र शुक्ल ने। अगला है दसवां प्रश्न, केशवदास को रीतिकाल का प्रवर्तक मानने वाले उनके किस ग्रंथ से हिंदी रीतिकाल की परंपरा का आरंभ मानते हैं? तो ये मानते हैं ऑप्शन डी कविप्रिया से। अगला है, अनियारे दीर्घ दृगनु कीति ना तरुणी समान व चितवनी और कछु जिही बस होत सुजान, उपयुक्त दोहा किसके द्वारा रचित है? तो ये दोहा है ऑप्शन सी बिहारी दास का। अगला प्रश्न है बारहवां, भूषण ने अपने काव्य में किसकी प्रशंसा की है? तो ये की है ऑप्शन बी शिवाजी और छत्रसाल की। अगला प्रश्न है, बादल और चातक के प्रतीकों के माध्यम से स्नेह संबंधों की अभिव्यक्ति के प्रमुख कवि हैं। तो ये हैं घनानंद, ऑप्शन बी। अगला है, सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से हिंदी नवजागरण को संबंध किया है। तो ये किया है ऑप्शन डी रामविलास शर्मा ने। अगला है, लल्लू जी लाल कवि ने प्रेम सागर का रूपांतरण किस भाषा से किया है? तो ये किया है ब्रज से, ऑप्शन बी।
अगला है, फोर्ट विलियम कॉलेज के अंतिम प्रोफेसर थे। तो ये थे option B, major William Price. अगला है सतारवां, भारतेंदु मंडल के लेखक नहीं है। तो यहाँ पर बताना है कि निम्न में से कौन सा भारतेंदु मंडल का कवि नहीं है या लेखक नहीं है। तो ये है ऑप्शन डी बद्रीनाथ भट्ट। बाकी राम राधा कृष्ण दास, किशोरी लाल गोस्वामी, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन ये भारतेंदु मंडल के लेखक माने जाते हैं। अगला है भारतेंदु कालीन नवजागरण भक्तिकालीन लोक जागरण से किस विशेषता के आधार पर भिन्न है? तो ये है ऑप्शन सी साम्राज्यवाद विरोध। अगला है उन्नीस, भवभूति के उत्तर रामचरित और मालती माधव का हिंदी में अनुवाद किया है। तो ये किया है ऑप्शन ए पंडित सत्यनारायण कविरत्न ने। अगला है बीस, हिंदी कोविंद रत्नमाला के संग्रहकर्ता कौन है? तो ये है ऑप्शन सी बाबू श्याम सुंदर दास। अगला है इक्कीस, लघुता की ओर साहित्यिक दृष्टिपात यथार्थवाद है, ये कथन किसका है? तो ये कथन है ऑप्शन बी जयशंकर प्रसाद का। अगला है, किस कृति पर प्रत्यभिज्ञा दर्शन का प्रभाव है? तो ये है ऑप्शन डी कामायनी में। तो यहाँ पर आपके लिए एक प्रश्न है, कामायनी किसकी रचना है? तो आपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताना है कि कामायनी किसकी रचना है। अगला प्रश्न है तेईस, छायावादी कवियों में प्रभूत मात्रा में भक्तिपरक गीत लिखे हैं। तो ये लिखे हैं ऑप्शन सी निराला जी ने। अगला है चौबीस, किस कवि के काव्य में दीपक की प्रतीकात्मक अभिव्यंजना सर्वाधिक हुई है? तो ये हुई है महादेवी वर्मा की रचनाओं में, ऑप्शन सी। अगला है, निम्नलिखित में से सुमित्रानंदन पंत की रचना है। तो ये है ऑप्शन बी पल्लव। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मार्क्सवाद का वैचारिक स्रोत नहीं है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, अर्थात यूनानी कला। बाकी जर्मन दर्शन, फ्रांसीसी क्रांति, इंग्लैंड का अर्थशास्त्र, ये सभी मार्क्सवाद का वैचारिक स्रोत हैं। अगला प्रश्न है सताईस, प्रगतिवाद के समारंभ का घोषणा पत्र माना जाने वाला निबंध प्रगतिशील साहित्य की आवश्यकता किसका है? तो बताना है ये निबंध किसका है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी शिवदान सिंह चौहान।
अगला प्रश्न है अट्ठाईस, निम्नलिखित में से पहला अस्तित्ववादी विचारक है। तो ये है ऑप्शन ए किर्केगार्ड। अगला है उनतीस, श्रम सौंदर्य के कवि के रूप में प्रख्यात है। तो बताना है कि श्रम सौंदर्य के कवि के रूप में प्रख्यात कौन है। तो ये है ऑप्शन बी अर्थात केदारबार केदारनाथ अग्रवाल। अगला प्रश्न है, केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं पर किस नदी का प्रभाव है? तो ये है ऑप्शन डी केन। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, केदारनाथ अग्रवाल को केन का कवि भी कहा जाता है क्योंकि ये अपना अधिकतर समय केन नदी के किनारे बिताते थे। अगला है इकतीस, निम्नलिखित में से नागार्जुन की कविता नहीं है। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सी कविता नागार्जुन की नहीं है। तो यहाँ पर जो नागार्जुन की कविता नहीं है वह है ऑप्शन ए चित्रकूट की ये यात्री। बाकी शालबनों के द्वीप में, गुरु परसाई के व्यंग्यवाण, लालू साहू, ये इनकी कविताएं हैं। अगला है बत्तीस, अज्ञेय के संपादन में कितने सप्तकों का प्रकाशन हुआ? तो ये हुआ ऑप्शन सी, चारों सप्तकों का संपादन अज्ञेय के संपादन में हुआ था। तो यहाँ पर आज आपके लिए आज का दूसरा प्रश्न है, क्या आपको बताना है कि तार सप्तक का प्रकाशन पहली बार कब हुआ था? तो आपके लिए दो प्रश्न हो गए हैं। अगला है तैतीस, मैंने देखा एक बूंद कविता में सागर प्रतीक है। तो यहाँ पर बताना है मैंने देखा एक बूंद कविता में सागर किसका प्रतीक है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन सी समष्टि का। अगला है, मेरी ये कविताएं भयानक हिडिंबा हैं, वास्तव की विस्फारित प्रतिमाएं, विकृताकृति बिंबा हैं। उपर्युक्त काव्य पंक्ति किस कवि की है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी मुक्तिबोध की। अगला है पैंतीस, किस वर्ग की सभी कविताएं पुस्तक एक ही कवि की हैं? तो ये हैं ऑप्शन ए भगनदूत, बावरा अहेरी, हरी घास पर क्षण भर, इत्यलम। ये सभी पुस्तकें, ये सभी कविताएं हैं अज्ञेय की। अगला प्रश्न है छत्तीस, अनेक मनोविकारों को हंसी के अनुभव में व्यक्त करने वाले प्रमुख कवि हैं। तो ये हैं ऑप्शन बी रघुवीर सहाय। अगला प्रश्न है सैंतीस, परीक्षा गुरु में किस शहर के रईस की कथा का वर्णन किया गया है? तो ये किया गया है दिल्ली शहर की, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, किस उपन्यास के विषय में कहा जाता है कि उसे पढ़ने के लिए उर्दू के पाठकों ने हिंदी सीखी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चंद्रकांता संतति। और चंद्रकांता संतति देवकीनंदन खत्री का प्रसिद्ध उपन्यास है।
अगला है उनतालीस, उपन्यास कथा क्षेत्र की दृष्टि से कौन सा विकल्प गलत है? तो जो यहाँ पर गलत कथन होगा वो होगा ऑप्शन डी, गोदान पांडेपुर। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, गोदान पांडेपुर से संबंधित नहीं, ये बेलारी और सोमारी नामक गांव से संबंधित है। गोदान मुंशी प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। बाकी जितने ऑप्शन है, आधा गांव ये गंगौली गांव से संबंधित है। अगला है काला जल, ये बस्तर से संबंधित है। अंतिम है राग दरबार दरबारी, ये शिवपालगंज से संबंधित उपन्यास है। अगला है हिय जरत रहत दिन रैन गीत का उल्लेख प्रेमचंद के किस उपन्यास में है? तो यह है ऑप्शन बी, गोदान में। अगला प्रश्न है, विवाह को मैं सामाजिक समझौता समझता हूँ और उसे तोड़ने का अधिकार ना पुरुष को है ना स्त्री को। समझौता करने के पहले आप स्वाधीन हैं, समझौता हो जाने के बाद आपके हाथ कट जाते हैं। उपयुक्त कथन किस उपन्यास से लिया गया है? तो ये जो कथन है ये लिया गया है गोदान से, ऑप्शन सी। अगला है, शेखर एक जीवनी के पहले भाग में कौन सा खंड नहीं है? तो जो यहाँ पर खंड नहीं होगा या भाग नहीं होगा वो होगा ऑप्शन ए, बंधन और जिज्ञासा। और जो उसके भाग हैं वे हैं बीज और अंकुर, पुरुष और परिस्थिति, प्रकृति और पुरुष। अगला है तैंतालीस, शेखर एक जीवनी में फांसी के भीतर किस स्थिति की कल्पना की गई है? तो जो यहाँ पर कल्पना की गई है वो की गई है ऑप्शन डी, अर्थात सांप की आंखों सा एक अत्यंत तुषारमय किंतु अमोघ सम्मोहन की। अगला है चौवालीस, मैला आंचल का सर्वाधिक आक्रामक पात्र कौन सा है? तो ये है बालदेव, ऑप्शन बी। अगला है पैंतालीस, वस्तु और शिल्प की दृष्टि से मैला आंचल की विशेषता नहीं है। तो ये है ऑप्शन सी, सांप्रदायिक विद्वेष। बाकी सभी इसकी विशेषताएं हैं। अगला है छियालीस, बाणभट्ट की आत्मकथा की मुख्य पात्र भटिनी का नाम है। तो जो भटिनी का मूल नाम है वो है चंद्रदिति, ऑप्शन डी। अगला है सैंतालीस, अंग्रेज राज सुख साज से सब भारी, पैधन विदेश चली जात यही अति ख्वारी। उपयुक्त पंक्तियां किस नाटक से ली गई है? तो ये ली गई है भारत दुर्दशा से, ऑप्शन ए। अगला है अंधा युग में अश्वत्थामा है। तो ये है प्रतिहिंसा का प्रतीक, ऑप्शन डी।
अगला है उनचास, साहित्य जनसमूह का, साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है निबंध के लेखक हैं। तो ये बताना है ये निबंध किसने लिखा है। तो ये लिखा है ए अर्थात बालकृष्ण भट्ट के द्वारा। अगला प्रश्न है पचास, कविता क्या है निबंध में किन कवियों की काव्य पंक्तियां उद्धृत की गई है? तो इसमें की गई है ऑप्शन बी अर्थात दास जी, मंडन, देव और मतीराम। अगला प्रश्न है इक्यावन, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों की विशेषता है। तो ये है ऑप्शन डी अर्थात गहन इतिहास बोध का। अगला प्रश्न है बावन, अभिनव गुप्त के अभिव्यक्तिवाद का दार्शनिक आधार है। तो ये बताना है दार्शनिक आधार क्या है। तो ये है ऑप्शन बी शैव दर्शन का। अगला है तिरपन, उद्भट के काव्यालंकार सार संग्रह नाम से टीका लिखी गई है। तो बताना है उद्भट ने काव्यालंकार सार संग्रह नाम से टीका लिखी है, बताना किसकी है ये। तिरपन का ए अर्थात भामह के काव्यालंकार की। सबसे पहले भामह ने काव्यालंकार लिखा था, उसके पश्चात उद्भट ने इनका टीका की है। अगला प्रश्न है चौवन, आनंद वर्धन ने ध्वनि की प्रेरणा माना है। तो ये है स्फोट की, अर्थात आनंद वर्धन ने ध्वनि की प्रेरणा स्रोत माना है स्फोट को, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, क्षेमेंद्र के अनुसार किस प्रकार के काव्य का स्थिर जीवातु औचित्य है? तो ये है ऑप्शन सी रससिद्धि, ऑप्शन सी। अगला है छप्पन, अभिनव भारती किस ग्रंथ की टीका है? तो ये है ऑप्शन बी नाट्यशास्त्र की। अगला प्रश्न है सत्तावन, रूपवादी समीक्षक नहीं है। तो ये है ऑप्शन डी पियरे माशेरर। अगला है अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन रूसी रूपवादी नहीं है? तो ये है लियोन ट्रॉस्की, ऑप्शन बी। अगला है फिफ्टी नाइन, ऑफ ग्रामेटोलॉजी किसकी रचना है? तो ये है जॉक द्रेदा की, ऑप्शन बी। अगला है साठ, भोक्ता मनुष्य और रचनात्मक मस्तिष्क में अंतर होता है और ये अंतर जितना भी बड़ा होता है कलाकार उतना ही महान होता है। उपयुक्त कथन किसका है? तो जो ये कथन है ये है option D T S Eliot का। अगला है इकसठ, उत्तर आधुनिकतावाद का लक्षण नहीं है। तो ये है परंपरा का संरक्षण करना, ऑप्शन सी।
अगला है एस्थेटिक के लेखक हैं, तो ये हैं क्रोचे, ऑप्शन ए। अगला है कामायनी के अंतिम चार सर्गों का सही क्रम है, तो जो यहाँ पर सही सर्ग होंगे वो होगा ऑप्शन सी, सबसे पहले निर्वेद, उसके पश्चात दर्शन, उसके पश्चात रहस्य और सबसे अंत में आनंद। तो यहाँ पर मैं आपके लिए एक प्रश्न बता देता हूँ कि कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि कामायनी का प्रथम और अंतिम सर्ग कौन-कौन से हैं। तो कामायनी का जो प्रथम सर्ग है वो है चिंता और जो अंतिम है वो है आनंद। और कामायनी में जो टोटल सर्ग हैं वे हैं पंद्रह। अगला प्रश्न है, गिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, नील घनशावक से सुकुमार सुधा भरने को विधु के पास, उपयुक्त पंक्तियों का वर्ण्य विषय क्या है? तो जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, केश और मुख, चौसठ का डी। अगला है, असाध्य वीणा में कला का कौन सा सिद्धांत प्रमुख रूप से निहित है? तो ये है ऑप्शन बी, निर्व्यक्तिकता। अगला है छियासठ, नदी के द्वीप कविता में नदी किसका प्रतीक है? तो ये है परंपरा का, ऑप्शन ए। अगला है, अंधेरे में कविता में कितने खंड हैं? तो इसमें जो खंड हैं वे हैं आठ, ऑप्शन सी। तो जो अंधेरे में कविता है ये है मुक्तिबोध की लंबी कविता। अगला है अड़सठ, आधे अधूरे में अभिव्यक्त पारिवारिक तनाव के पीछे किस पात्र की अनंत इच्छाएं हैं? तो ये है सावित्री की, ऑप्शन डी। अगला है, संबरो देवी निज तेज नहीं बानर, यह नहीं हुआ श्रृंगार युगत महावीर, अर्चना राम की मूर्तिमान अक्षय शरीर। राम की शक्ति पूजा में उपयुक्त पंक्तियां किससे कहलवाई गई हैं? तो ये कहलवाई गई हैं ऑप्शन ए, शिव से। ए सही जवाब है। अगला है, मणिकर्णिका किस विधा की रचना है? तो ये है आत्मकथा, ऑप्शन बी। अगला है इकहत्तर, द सेकेंड सेक्स की लेखिका हैं? तो ये है option D, Simone de Beauvoir. अगला प्रश्न है, सूरदास कृत भ्रमरगीत की विशेषता नहीं है? तो ये होगा ऑप्शन सी, अवधी भाषा का उत्कर्ष। तो ये जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, सूरदास के द्वारा भ्रमरगीत को ब्रजभाषा में लिखा गया है, ना कि अवधी भाषा में। अगला प्रश्न है तिहत्तर, नागमती चित्तौर पथेरा प्यू जो गए पुनि की न फेरा, उपयुक्त अर्धाली में चित्तौड़ का अर्थ क्या है? तो जो यहाँ पर अर्थ होगा वो होगा चित्तौड़, ऑप्शन सी, चित्तौड़ का अर्थ होगा चित्तौड़।
अगला है, नारी कुमुदिनी अवध सर, रघुपति बिरह दिनेश, अस्त भय विकसत भई निरखी राम राकेश। उपयुक्त पंक्तियों के आधार पर गलत विकल्प है। तो जो यहाँ पर गलत विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन बी, रघुपति सूर्य हैं। बाकी सही विकल्प हैं ए सी डी। अगला और अंतिम प्रश्न है, यद्यपि सब बैकुंठ बखाना, वेद पुराण विदित जुग जाना, अवधपुरी समप्रिय नहीं सो, ये प्रसंग जानी को को। राम के इस कथन का श्रोता नहीं है। तो जो ये कथन कहा गया था, तो जो इसके श्रोता नहीं है, इसके बारे में बताना है कि कौन से श्रोता नहीं है। तो जो यहाँ पर सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए जामवंत। बाकी हनुमान, विभीषण, अंगद श्रोता हैं। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारी वीडियो का समापन हो जाता है। जैसा कि आप लोग।